Realme X50m आज सुबह China के अंदर लॉन्च हो गया है और शायद हमें जो कुछ टाइम के अंदर Realme X3 बनकर शायद ये इंडिया में भी देखने को मिल सकता है। तो चलिए आज मैं सारी जानकारी आपको दे देता हूँ। लॉन्च के बाद हमें जो Specifications, जो Features वगैरह जो भी कुछ मिला है इस वीडियो में आपको देखने को मिल जाएगा। Technical guru atul में आप सबका स्वागत है। मैं हूं अतुल डोबरिया। चैनल पर नहीं हो तो प्लीज चैनल सब्सक्राइब करना, साथ में बेल आइकन जरूर दबाना। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज लाइक और शेयर करना मत भूलिए। यहाँ पर बात करते हैं हम Realme X50m की। तो Realme X50m में पहले डिजाइन से हम शुरुआत करते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हो बैक साइड में आपको जो क्वाड Camera सेटअप मिलता है, जहाँ पर मेन 48 मेगापिक्सल Camera है, साथ में 8 मेगापिक्सल वाइड, 2 मेगापिक्सल डेप्थ और 2 मेगापिक्सल का ब्लैक एंड व्हाइट आपको Camera जो देखने को मिलता है। फ्रंट में बात करो तो ड्यूल पंच होल 16 मेगापिक्सल प्लस आपको 8 मेगापिक्सल का एक अल्ट्रा वाइड लेंस जो है देखने को मिल जाता है। सेम वही डिजाइन से टिपिकल जो Realme regular हमें देखने को मिल जाती है। अगर डिस्प्ले की बात करो तो 6.57 इंच की एक IPS LCD panel display है। यहाँ पर रिजोल्यूशन की बात करो तो फुल HD plus resolution 1080 pixels by 2400 pixels आपको जो रिजोल्यूशन मिलता है। यहाँ पर स्क्रीन की बात करो या डिस्प्ले की रिफ्रेश रेट की तो 128 आपको जो है यहाँ पर रिफ्रेश रेट मिलता है। यहाँ पर 90.4% जो स्क्रीन टू बॉडी रेशियो आपको देखने को मिल जाएगा। मेन बात करते हैं यहाँ पर प्रोसेसर की, तो ये यहाँ पर लेटेस्ट प्रोसेसर 765G के साथ ये लॉन्च हुआ है, जो एक 5G processor. यहाँ पर आपको dual SIM plus micro SD card का भी जो स्लॉट देखने को मिल जाएगा। अब आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर बात करते हैं और Specifications की। तो मेन बात आती है बैटरी के ऊपर। तो बैटरी आपको जो यहाँ पर 4200 एम एच की बैटरी मिलती है, साथ में आपको वुक 30 वोट का फास्ट चार्जिंग मिलता है। कंपनी ने ये क्लेम किया है कि आपको ये 30 मिनट के अंदर 70% जो, जो है बैटरी चार्ज करके देगा। इसके अलावा अगर यहाँ पर एडिशनल Features की बात करो तो यहाँ पर आपको जो है dual SIM plus micro S D, three point five M M audio jack plus आपको डॉल्बी साउंड इफेक्ट मिलेगा। जहाँ पर बात करें Realme UI Android 10 पर मिलेगा, GPS, NFC, type C port, यहाँ पर सब कुछ आपको देखने को मिलता है। अगर रैम की बात की जाए तो सिक्स जी बी और एट जी बी दो वेरिएंट्स में मिलेगा आपको। यहाँ पर बात करें स्टोरेज की तो सिर्फ वन ट्वेंटी एट जी बी जो है स्टोरेज मिलेगा। Price की बात करो तो इंडियन करेंसी के हिसाब से यहाँ पर 20,000 और 23,000 जो Price मिलती है जो सिक्स जी बी और एट जी बी के लिए। यहाँ पर बात करो तो साथ में आपको माइक्रो एस डी कार्ड का स्लॉट मिलता है, तो एट जी बी वेरिएंट्स आपको कोई लेने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन वन ट्वेंटी एट जी बी जो है काफ़ी रहेगा सिक्स जी बी के साथ। यहाँ पर अगर बात करो यार Mi 10 यूथ एडिशन की, तो Mi 10 यूथ एडिशन में भी 765G प्रोसेसर है। कल नुबिया मैजिक प्ले जो 5G mobile launch हुआ वो लगभग 26,000 के आसपास है इसी स्पेक्स के साथ। उसमें भी 48 मेगापिक्सल का main camera 765 processor के साथ में, लेकिन यहाँ पर डिस्प्ले में फ़र्क है, एमोलेड डिस्प्ले जो वहाँ पर आपको मिलता है। यहाँ पर बात करो Realme की तो एफ एच डी डिस्प्ले मिलता है, तो प्राइस में कहीं ना कहीं पाँच छः हज़ार का डिफरेंस है। वहीं पर बात करो Mi 10 यूथ एडिशन की तो वो भी छब्बीस हज़ार या सत्ताईस हज़ार के आसपास आएगा। तो उस हिसाब से देखा जाए तो Realme X50m जो है काफ़ी सस्ता बन सकता है, सस्ता बोल सकते हो। और शायद यही जो है इंडिया में Realme X3 बनकर भी जो है रीब्रांडेड बनकर भी आ सकता है। तो Realme X50m के बारे में आपकी क्या सोच है, क्या आप पसंद करोगे? ये 5G mobile है, यहाँ पर बीस हज़ार की रेंज में ये शायद ये पहला फ़ोन बन जाता है जो बीस हज़ार के इतने कम बजट में 5G हमें मिल रहा है। तो आपका क्या कहना है कमेंट के अंदर मुझे ज़रूर बताना। आज का वीडियो यहीं ख़त्म करते हैं। जय हिंद, वंदे मातरम।